Hello friends, welcome back to my channel Diksha's fashion. आज के इस video में फ्रेंड्स मैं आपको इस तरीके का जो रेडीमेड सूट में गला बना हुआ आता है उसे परफेक्ट साइज़ में बनाना बताने वाली हूँ, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि जो रेडीमेड सूट में गला आता है उसकी चौड़ाई बहुत ज़्यादा होती है। तो आप इसे किस तरीके से अपने परफेक्ट साइज़ में बना सकते हैं, आज की video में मैं आपको वो पूरा तरीके से बताने वाली हूँ। video को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर मुझे सपोर्ट कीजिए और बाजू में बेल बटन आ रहा होगा, आप उसे भी प्रेस कर लेना। इससे आपको जो मेरी आने वाली नई वीडियो से उनका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। मैंने Kurti के फ्रंट पैंट को फ्रंट डबल फोल्ड में कर लिया है। अब मैं इंची टिप से यहाँ पर अपनी चौड़ाई मेजर करूँगी। चौड़ाई आपको आर्म होल के खुले भाग साइड से मेजर करनी है। तो यहाँ पर मैंने ढाई इंच चौड़ाई का निशान लगा लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी लंबाई मेजर करूँगी। मुझे लंबाई पाँच इंच रखनी जो कि मेरी परफेक्ट है। अब इन दोनों निशानों को मैं आपस में तिरछा जो है मिला लूँगी और इस निशान को जब आप तिरछा मिला लें तो उसके बाद आपको इस पर लगा देनी है सिलाई। तो चलिए हम इस पर सिलाई लगाते हैं। इस तरीके से देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने इसको सिलाई लगा दी है। अब सिलाई के बाद इसको आप ओपन करके देखिए। तो ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं इंची टेप से इसको मेज़र करूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ढाई इंच लिया था तो लगभग इसके से मेरा पाँच इंच आ गया है। अब आपको इस तरीके से एक बकरम का पीस लेना है जिस पर मैंने कपड़े को ऑलरेडी चिपका कर सेट कर दिया है। अब इसको इस तरीके से आप डबल फोल्ड करके एक कट लगाकर सेंटर पॉइंट बना लीजिए और इस सेंटर पॉइंट को आपको जहाँ पर आपकी ये सिलाई का निशान है वहाँ पर रखना है और रखकर आपको सीधी एक सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने से फ्रेंड्स आपका जो बकरम है वो एक जगह पर सेट हो जाएगा और ये हिलेगा नहीं, जिससे हमें नेक बनाने में बहुत आसानी होगी। अब इस तरीके से देखिए मैंने इसको इसी बीच में सिलाई लगा दी है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इसको इस तरीके से आपको पलट लेना है और पलटने के बाद जिस तरीके से आपकी Kurti में राउंड शेप में डिज़ाइन बनी है उस तरीके से आपको किनारे पे जो सिलाई लगानी है राउंड में। आपको पूरे राउंड में बिल्कुल कॉर्नर से सिलाई लगानी है ताकि जो एम्ब्रॉयडरी वाला पोर्शन है वो एकदम स्पष्ट अच्छा परफेक्ट दिखाई दे। यहाँ पर मैंने स्पीड में video कर दी है ताकि video लेंदी ना हो। अब देखिए मैंने किनारे से सिलाई लगा ली है। अब आपको क्या करना है, इसमें जो है आपको लगभग इंची टेप की दो लाइन बराबर जगह छोड़कर एक्स्ट्रा फैब्रिक को जो है कट करके अलग कर देना है। तो इस तरीके से मैं इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है उसे कट करके अलग कर दूंगी। उसके बाद आपको फ्रेंड्स क्या करना है, जो आपका जो राउंड वाला पोर्शन है उस पर आपको छोटे छोटे कट्स लगाने। कट्स लगाने से क्या होगा, जब आप इसको पलटोगे तो ये परफेक्ट राउंड शेप में पलट जाएगा। अब मैं इस तरीके से बकरम वाले पार्ट को इस तरीके से रॉन्ग साइड पे पलट कर सीधा कर लूँगी। तो इस तरीके से मैं इसको पलट के एकदम खींच के थोड़ा सा इसको अच्छी तरीके से सेट कर लूँगी। यहाँ पर देखिए मैंने इसको पलट कर अच्छी तरीके से सेट कर लिया। अब मैं किनार से जो है राउंड शेप में फिर से एक सिलाई लगाऊंगी ताकि हमारा जो शेप है वो परफेक्ट आ जाए।
यहाँ पर फ्रेंड मैंने किनारे से जो है पूरे राउंड शेप में सिलाई लगा ली है। अब मैं Kurti को एक बार मेज़र करके देखूँगी तो यहाँ पे मुझे जितना परफेक्ट नाप चाहिए था वो आ गया है। अब मैं इस तरीके से इसको पलटूंगी और पलटने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो हमारा बकरम वाला पोर्शन है उसे एक इंच आपको चौड़ा जो है पूरे राउंड शेप में कट करना है। तो इस तरीके से जो मैं है पूरे राउंड शेप में इसे एक एक इंच छोड़कर कट कर लूँगी। अब आपको इसको कट करने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है कि आपको इस तरीके से कॉर्नर से बकरम को लेना और अंदर आपको थोड़ा थोड़ा सा इस बकरम को फोल्ड करना और फोल्ड करने के बाद आपको इसको नेक के ऊपर वापस फोल्ड करके एक सिलाई लगा देनी है। आप चाहे तो यहाँ पर सिलाई की जगह तुरपाई कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसमें जो है सिलाई लगाऊंगी। तो चलिए इस पर सिलाई लगाते हैं। अगेन यहाँ पे मैंने video को स्पीड में कर दिया ताकि video लेंथी ना हो। यदि आपको video पसंद आ रहा है तो जल्दी से एक कमेंट करके बताइए। यहाँ पर देखिए मैंने पूरे राउंड में सिलाई लगा दी है। अब इसमें सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, जो एक्स्ट्रा थ्रेड यहाँ पर निकले हुए हैं उन्हें हम कट कर लेंगे। थ्रेड को कट करने के बाद हम जो है Kurti को पलट देंगे। ये देखिए हमारा जो नेक है बन के रेडी है। video पसंद आया हो आज का फ्रेंड्स video को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।